Hello everyone, welcome to good morning electrical. आज हम जानने वाले हैं general knowledge के कुछ इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस और उनके आंसर, जो कि आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम क्रैक करने में हेल्प करेंगे। तो ये रहा हमारा आज का क्वेश्चन नंबर वन, नीला सेब कहाँ पाया जाता है? ऑप्शन ए चीन, option B Bharat, option C America, option D Pakistan. तो ये रहा आपका सही आंसर ऑप्शन ए चीन। नीला सेब चीन में पाया जाता है। ये रहा आपका next question, question number two, ऐसी कौन सी पक्षी है जो अंडे नहीं बल्कि बच्चे को जन्म देती है? ऑप्शन ए बाज, ऑप्शन बी तोता, ऑप्शन सी कोयल, ऑप्शन डी चमगादड़। तो ये रहा आपका सही आंसर ऑप्शन डी चमगादड़। चमगादड़ जो है अंडे नहीं देती है, वो बच्चे को जन्म देती है। तो ये रहा आपका next question, question number three, किस देश में आज तक कभी भूकंप नहीं आया है? तो फर्स्ट हमारा ऑप्शन ए है नॉर्वे में, ऑप्शन बी है भारत में, ऑप्शन सी जापान में, ऑप्शन डी अमेरिका में। तो ये रहा आपका सही आंसर ऑप्शन ए नॉर्वे में। नॉर्वे में आज तक कभी भी भूकंप नहीं आया है। ये रहा आपका next question, question number four, झूठ पकड़ने वाली मशीन का क्या नाम है? Option A thermometer, option B lactometer, option C polygraph, option D इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही आंसर है झूठ पकड़ने वाली मशीन का नाम क्या है? पॉलीग्राफ है। तो आपका सही आंसर है ऑप्शन सी, झूठ पकड़ने वाली मशीन का नाम है पॉलीग्राफ। ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर फाइव, किस देश के लोग सबसे ज्यादा काले होते हैं? Option A Nepal, option B Bharat, option C Japan, option D Africa. तो ये रहा आपका सही answer option D Africa. Africa के लोग सबसे ज्यादा काले होते हैं, है ना डियर स्टूडेंट्स। अब ये रहा हमारा next question, question number six, लाल चंदन किस राज्य में पाया जाता है? Option A Kerala, option B Sikkim, option C Madhya Pradesh, option D Andhra Pradesh. तो ये रहा आपका सही answer option A Kerala. Kerala में लाल चंदन पाया जाता है, यस केरल राज्य में। ये रहा आपका next question, question number seven, Bharat के किस राज्य को कोयले का भंडार कहा जाता है? Option A Orissa, option B Jharkhand, option C Chhattisgarh, option D Tamil Nadu. तो ये रहा आपका सही आंसर ऑप्शन बी झारखंड। झारखंड को कोयले का भंडार कहा जाता है। ये रहा आपका next question, question number eight, सफेद सांप कहाँ पाया जाता है? ऑप्शन ए भारत में, option B Japan, option C Australia, option D New Zealand.
तो ये रहा आपका सही answer option C Australia. Australia में सफेद सांप पाया जाता है। ये रहा आपका next question, question number nine. Bharat में सबसे ज्यादा शराब किस राज्य के लोग पीते हैं? Option A Bihar, option B Gujarat, option C Chhattisgarh, option D Uttar Pradesh. तो ये रहा आपका सही answer option D Uttar Pradesh. Uttar Pradesh के लोग सबसे ज्यादा शराब पीते हैं। यस डियर स्टूडेंट्स, ये रहा आपका next question, question number ten. Coffee की खोज किस देश में हुई थी? ऑप्शन ए चीन, option B Japan, option C Ethiopia, option D America. तो ये रहा आपका सही answer option C Ethiopia. Ethiopia में कॉफी की खोज हुई थी। यस डियर स्टूडेंट्स, अब ये रहा आपका next question, question number eleven. तो dear students, before starting question number eleven, आप सभी इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और ये वीडियो को लाइक कर दीजिए और जितना अपने फ्रेंड सर्कल में हो सबके साथ शेयर करिए। और एक चीज और बताइए उनको कि good morning electrical offline free coaching है, फ्री में पढ़ाते हैं हम, एकदम जीरो रुपए कुछ भी नहीं लेते हैं। तो आपको क्या करना है, गूगल में आपको सर्च करना है GOOD MORNING ELECTRICAL और बिल्कुल आपको ऑफ पूरी फुल इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी GOOD MORNING ELECTRICAL offline coaching के बारे में, है ना। कुछ भी आपसे छूटी नहीं रहेगी इन्फॉर्मेशन, एड्रेस से लेकर सब कुछ। आप तो गूगल में यार वो मैप में डाल दो ना वहां पर, तो आपको तो बिल्कुल हमारे ही जो है ऑफलाइन इंस्टीट्यूट पहुंचा देगा, है ना, गूगल मैप। तो ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवन, कौन सा जानवर पूरे पांच साल तक खड़ा रह सकता है? ऑप्शन ए हाथी, ऑप्शन बी ऊंट, ऑप्शन सी घोड़ा, ऑप्शन डी जिराफ। तो ये रहा आपका सही आंसर ऑप्शन सी घोड़ा, है ना। घोड़ा पूरे पांच साल तक खड़ा रह सकता है। ये रहा आपका next question, question number twelve. Bharat का सबसे गर्म राज्य कौन सा है? Option A Kerala, option B Rajasthan, option C Bihar, option D Orissa. तो ये रहा आपका सही answer option B Rajasthan. Yes dear students, Rajasthan में आपने देखा होगा कि ऊंट होते हैं, रेत होती है और उसके साथ साथ वो जो जहाँ मतलब पानी कम रहता है ना, तो वो जो क्या बोलते हैं उनको, नागफनी है ना, उस, उस, उस तरीके के पौधे होते हैं ना, बिल्कुल कांटे वाले पौधे होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि वहां पर पानी की कमी है ना डियर स्टूडेंट्स। और बताऊं, और जहां पानी की कमी रहेगी तो वहां गर्मी तो होगी, है ना। तो भारत का सबसे गर्म राज्य क्या है? राजस्थान है। ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर थर्टीन। सूर्य के नाम से कौन सा देश प्रसिद्ध है? Option A Norway, option B Japan, option C चीन, ऑप्शन डी भारत। तो डियर स्टूडेंट्स, ये रहा आपका सही आंसर ऑप्शन बी जापान। ये रहा आपका next question, question number fourteen. Taj Mahal Bharat के किस राज्य में स्थित है? Option A Jaipur, option B Agra, option C Ajmer, option D Udaipur. तो ये रहा आपका सही आंसर। और डियर स्टूडेंट, आप सभी को पता होगा ये बहुत ही एकदम इजी क्वेश्चन, एकदम बिल्कुल कैसा क्वेश्चन, चिरकुट क्वेश्चन। तो ये रहा आपका सही आंसर ऑप्शन बी आगरा। तो डियर स्टूडेंट, ताजमहल जो है आगरा में स्थित है ना। ये रहा आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन।
इंसान के बाद सबसे ज्यादा समझदार जीव कौन सा है? ऑप्शन ए बंदर, ऑप्शन बी कुत्ता, ऑप्शन सी हाथी, option D dolphin. So dear student, इसका सही आंसर है डॉल्फिन। आई होप कि आप लोगों को भी पता होगा, ये डॉल्फिन जो फिश होती है, आपने देखा होगा कि बहुत बार या तो शॉर्ट वीडियो में देखा या होगा या तो यूट्यूब में देखा होगा कि इसके ऊपर स्टंट भी किया जाता है। ये इतनी समझदार होती है कि हाँ मतलब वो अपन से मतलब बात करती है बच्चों से, है ना, बच्चों से या फिर हम लोगों से, हमारी सारी चीजें समझती है वो, अपन कुछ भी बोल रहे तो समझ जाती है। और जैसा हम स्टंट करते हो वैसे स्टंट में कितना अच्छे से पार्टिसिपेट करती है ना, है ना। आई होप कि आपको पता होगा कि डॉल्फिन जो है इंसान के बाद सबसे समझदार जीव। ये है हमारा क्वेश्चन नंबर 16, सांप के मुंह में कितने दांत होते हैं? ऑप्शन ए 50 दांत, ऑप्शन बी 100 दांत, ऑप्शन सी 200 दांत, ऑप्शन डी एक भी दांत नहीं। तो ये, तो आपका ये है सही ऑप्शन, ऑप्शन सी 200 दांत। ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर 17, किस फल को फ्रिज में रखने पर जहर बन जाता है? ऑप्शन ए केला, ऑप्शन बी संतरा, ऑप्शन सी अनार, ऑप्शन डी तरबूज। ये तो ये रहा आपका सही answer dear students, option D तरबूज। तरबूज को फ्रिज में रखने पर जहर बन जाता है। ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर 18, कागज किस पौधे से बनाई जाती है? ऑप्शन ए बांस, ऑप्शन बी नीम, ऑप्शन सी पीपल, ऑप्शन डी सागवान। तो डियर स्टूडेंट आपका सही आंसर है ऑप्शन ए बांस। यस डियर स्टूडेंट, बांस से कागज बनाया जाता है। तो डियर स्टूडेंट ये रहा आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19, हस्त मैथुन करने से कौन सी बीमारी होती है? ऑप्शन ए कमजोरी, ऑप्शन बी नपुंसकता, ऑप्शन सी जोड़ों में दर्द, ऑप्शन डी ये सभी। तो डियर स्टूडेंट ये सभी, ये रहा आपका सही आंसर ऑप्शन डी ये सभी। ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर 20, राजा दशरथ के कुल कितने पुत्र थे? ऑप्शन ए 2 पुत्र, ऑप्शन बी 4 पुत्र, ऑप्शन सी 5 पुत्र, ऑप्शन डी 7 पुत्र। तो डियर स्टूडेंट ये रहा आपका आ, सही आंसर ऑप्शन बी 4 पुत्र। Thank you for watching the video. Please subscribe the channel, like video and share with your friends. Thank you, thank you so much. मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में। Till then take care, bye bye.